जब से खेसारी लालीयादो के मैनेज़ कर रहे हैं उसके बाद लागतार एक से बढ़कर एक बड़े प्रोजेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं तमाम तरीकी की चीजें ऐसी देखने को मिल जाती है जिसको लगता है कि ज़रूर कोई पीछे से मैनेज कर रहरोगा और वो management किसी और के द्वारा नहीं बलकि उनके manager विवेग शिंग के द्वारा किया गया है और तमाम तरीके का प्रयास हमेशा आये दिन किया जाता है कि कि इस तरीके से खेसारी रालियादों को और दिन पर दिन जो है उपर लिया जाए इसके लिए लगातार जो मैनेजर वेबेक सिंग है वो प्रत्न करते हैं और प्रयाश करते नजर आते हैं और इसकड़ी में आपको पता होगा कि उन्होंने कुछ दिन पहले एक फैसला लिया था और फैसला ये था कि उन्होंने ब्लू बीट भोजपुरी एक चैनल खोला और इसके लावा ब्लू बूट इस्टीडियो जो की बॉलिवूट शॉंग्स के लिए गाना रिलीज किया जाता है ब्लू बीट भोजपुरी पर खैसारी लालयादों के गाने जो भी रिलीज हुए है वो गाने ट्रेंडिंग सेक्चर में गए हैं इसी कड़ी में खैसारी लालयादों के मैनेजर भीबेक शिंग का एक बड़ा अनॉंचमेंट हो गया है और वो बड़ा announcement दर्शकों को दिल गदगद कर देने वाला है और आपको भी वो जो update है वो काफी जादा बढ़ियां लगने वाला है दो असल बात करें तो खेसारी लाले दो कि जो manager विबेक शिंग है उन्होंने अपने facebook accounts एक logo साधा किया है ब्लू बीट भोजपुरी और ब्लू बीट studios के बाद एक नया logo लॉंच किया है और वो है ब्लू बीट films यानि कि ब्लू बीट films का नाम है मतलब कि अब जो है ये company of film भी बनाएगी यानि कि खेसारी लाले दो कि manager अब जो है producer बनने जा रहे हैं बात करें तो इस तस्बीर को साधा करते वे लिखते हैं कि कुछ नया और कुछ बड़ा ब्लू बीट films आप सब के प्यार और खेसारी लाले दो के भाईया के प्यार से आज आपके सामने है ब्लू बीट films का logo बहुँ जल्दी अपने heat machine के film एनाउंच होगी तो मतलब खेसारी लाले दो के मदद से अब जो है ब्लू बीट भोजपूरी और ब्लू बीट स्टीडियोज जानी गाने के चैनल्स के बाद अब ब्लू बीट film है और heat machine की इस banner तले फिल्म भी बहुत जल्द बनने वाली है जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है तो एक अपडेट था छोटा सा मुझे लगा आप सभी को बताना चाहिए तो ब्लू बीट film पर आप जो फिल्म में बनने वाली है उसको लेकर आप कितना जादा औ और किस तरीके से देखते हैं हमें comment box में ज़रूर बताईएगा थाने बाद